जैवीम देखिए सबसे पहले तो सभी संतों महापुर्षों को नमन और आज एक अस्पेशल नमन जो है वो राश्च्पिता महामानव जोतिपा फूले साब को क्योंकि कल उनकी जो है जैन्तिय और वो परिवर्तन के बड़े योधर हैं बाबा साब ने उनको गुरु ऐसे नहीं माना बाबा साब ने उनको गुरु माना तो उनके द्वी दवारा किये गए कार्यों के द्वारा क्योंकि बाबा साब 91 में पैदा हुए और वो 90 में जो है राश्पिता जोती बाफूल है हमारे बीस से चले गई थे कल उनकी जहनती है तो उनको आप सब लोग के माद्दम से तो आज नमन अब मैं जो बाते आपको कहना चाह रहा हूं कि जैसा मैंने कहा कि सभी संतों महापुर्ष को नमन कर देते हैं प्रम पूझनी रोधी सत्त तःख्यकात गोदम भूच्ची को नमन संतन चुरुदा techniques महराज को नमन भग्वान वालमिकी महरेज नमन गुरु नानक देव को नमन संत्कभी डाशी को नमन संतम्देव जीदिको नमन और जैसे बहुजन समाज के जो समाज सुधारक रहे हैं बड़े पैरियार साहब हो या राश्पिता जोती बाफुले हो संतगाडगे जी महाराज हो गुरुनान स्वामी हो बावा साव अंबेड कर हो या फिर हमारे रहवर रादस मानेवर साहब काशे राम कल आपको राश्पिता जोती बाफुले के जनम दीवस पर उनकी जो किताब है उसको तो पढ़े भी पढ़े लेकिन उनका जीवन के का जो साराणस है उनका ज्जीवन है उसको उनका जीवन پर चर्चा करें उसको एग बार पढ़े जरूर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा लोकडाउन के समय का सही सत्यूपियक यही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अध्यन करें जो मिचंद्री लोग है मैं एक बात अपने विसे में भी कहूंगा आज आप लोगों से मुझसे हमारे साथ ही जरूर पूछते हैं सभी तो जब आदमी किसी आंदोलन से आंदोलित हो जाता है जनून अपने अंदर पैदा कर लेता है तो फिर उसे किसी भी तरह की जो है भूख प्यास और वो सब चुझे दिखाई नहीं देती रुकना दिखाई नहीं देता स्वाविमानी बनना स्वाविमानी खुद को कहना बड़ा आसान है लेकिन स्वाविमानी बनना बड़ा कटिन जिस राच्ते पर आप चले लंबे समय तक बिना समझोते के उन joints और राच्ते पर चलना पूंट एक तीकी like light है एक अलग तरह की लाई तो ये नोजवान तो समझ गया है, नोजवाने को तो त्यार कर दिया है हमने, कि वो तो स्वाविमान कीमा समझने लगे हैं, वो तो संगर कर रहे हैं, वो तो समझोता नहीं करते हैं, एक सीधी बात है, समझोते से दलाल पैदा होते हैं, और संगर से ल कि बहुजन राज लाने का प्रयास करेंगे उस पर मेहनत करेंगे अब बात मैं करूं कि बात बहुत जल्दी खतम करूंगा कि चोदा प्रहज़की कि आपको याद है ना परक्रिया सुभए नहां दोकर बावा साब के चीत्र पर पुस्पान पुस्पर्पित करने पर और पर जैसे राज़पिता जोतीबा फूले भी मात सावित्र पुस्पित्र पूले के बिना अधूर हैं हमारे मुवमेंट में पीछे जाने करनी है कि हमारी मुवमेंट से हमारी बहने और महिलाय容 बहुत कम संक्या में जुड़िवी उनको भी जोड़ना उनको भी मिशन की तरफ लेके जाना उनको भी अपने महापुर्शुक विचार धरा बतानी तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ परिवार के साथ बैठके सविधान पे बावसाब के जीवन पे उनके संखर्ष पे चर्चा जरूर करती है उसके बाद सक्समता के नुसा जितने जो सक्सम हो जो जरुद मनुन को भोजन की ववस्ता करा दें राशन की ववस्ता करा दें फिर जो क्यूस्चन आंसर दूँगा मैं कल क्यूस्चन आंसर दे दूँगा पेज पे आप महां से ले लिजीगा सभी लोग सारे प्रदेश दख जैसे ही आप मौम्बत्ती सक्षंता के नुसारिया दिया जलाएं बाबा साब के सविधान की प्रस्तावना उसकी रख्षा के लिए और उसको पोन्च से लाओ कराने के लिए सविधान पहले प्रस्तावना पढ़ें, फिर उसको संकल्ब लें दर संकल क्योंकि आप स्वाभी मनी लोग हैं दर संकल लें कि आपको सविधान की स्वख्षा करना है उसको सविधान को फुन उससे लागु कराना है एक और सबसे आवस्यक वाद जो मुझे भी कहनी है आप लोगों से भक्तों की तरह है रोड पे निकलिएगा मेरा निवेदन है आप लोगों से रोड पे नहीं जाना है लोग डाउन का पून पालन करना हम बेड़कर वादी क्योंकि अभी अभी नोंने पूरा करोना वाइरस का मामला देखे कि दर डाइवर्ट कर दिया जमात की तरफ ऐसा नहों कर ये आपकी दर डाइवर्ट कर दें कि देखे अंबेड़कर वादी नहीं कर दें तो मेरा निवेदन आपसे ये है कि सरकार बचने के बहाने डूट रहे तो आपको सड़क पे नहीं आना अपने घरों में रहके सांतिप्रेत्री के से अनोखे डंग से लोगडाउन का पालन करते हुए इस बार प्रम पूझने बोधिसत बावसाम बेटकर की जैनती जो है मनानी है बाहर नहीं आना है कोई भी साती बाहर नहीं आएगा सड़क पे नहीं आएगा अपने घरों पर ही चटों पर परिवार के साथ रहके इस बार जो है ये जैनती समारों मनाया जाएगा लेकिन मेरी रिक्वेस्टर की सड़क पे ना कोई भी आए बहुत सारी बाते करने हैं एक दूद में फिर में लाई होगा ये ऐसा नहीं कहा है बाबा सामने और युवाओ को कहना चाहरा हूँ बहुत युवाओ तब हम जुड़े में हैं बिठाई ती नजार लोग अगर इस देश में परिवर्तन चाहते हो हाकादिकार चाहते हो अपने लोग का राज चाहते हो अपने लोगों को आगे बढ़ता देखना चाहते हो और इस देश से जाती का विनास चाहते हो जैसा बाबसा पंबेट कर चाहते है जैसे हमारे संत महापूर्श चाहते है इस देश को प्रभूत भारत बनाना चाहते हो इस देश को आगे बढ़ाना चाहते हो तो सबसे बड़ा जो सुत्र है वो है ज्ञान पढ़ना सीख लो खूब पढ़ाई करो जिस भी फिल्ड की मेरे काम करें उसको खूब अच्छी तरह से जानो पढ़ो उसको उसकी जानकारी कठा करो मैं आपसे भी कह रहा हूँ दुबारा खूब पढ़ो जिस भी फिल्ड में उत्रो मैं अपने साथ हूँ जिस भी फिल्ड में उत्रो इतियास लिख के जा और देखे सब चीज़ रिखाती आज मैं एक छोटी सी कहानी शेयर कर देता हूँ आपको खतम करने से पहले लाइफ समझ गये ना बहार नहीं आना है रोड पे घरों में रहकर ही यह आज बार मनाना पहले हम सोबायात्रा और वोट्षर चीज़ निकालते हैं इस बार नहीं निकलेगी तो हमें घर पे रहकर मनानी मैं कहानी शेयर कर रहा था वो यह है मैं अभी आज ही ना शाम में यूट्यूप एक कुस्ति का वो देख रहा था दंगल देख रहा था उसमें मैंने देखा दो पहलवान हैं और हर पहलवान अपनी अपनी तरफ से अच्छे अच्छे दाव लगाते हैं जीतने के लिए वो उनकी फिल्ड है और उसमें उन्होंने वो मास्टर बने उसमें उन्होंने काबलेत हासिल की और उसके लिए उन्होंने संगर्ष किया बिना संगर्ष किया कुछ नहीं मिलेगा यह बहुत बढ़ा अंदोलन है आपको नेट में प्रोब्लम होरी बारवर में जल्दी खतम करने वाला हूँ ऐसा मास्टर जो सारे हुनर यह हजारों साल की गुलामी एकदम से नहीं जाएगी तो इसके लिए त्याग समर्पंट्स बहुत जरूरी है वो लाना पड़ेगा और बाकी तो क्या कहने पूरे देश में आजाज समाज पढ़ती और वहुजल समाज के युवाओ के नहीं मार्मी के युवाओ के आपने तो गौर्वान मित महसूस करवाई दिया है जै भी जै भारत जै भी मार्मी जाजा समाज पढ़ती आप सब लोग को राष्ट पिता जोतिबाः फुले की जेन्थि की बहुत बहुत मंगल काम ना है बस अब चित्र नहीं पढ़ आ है उनके चरित्र नहीं को पकढ़ना है उनके जीवत संगर्श को पढ़ना उनकी तरही बननां है उस पर काम करना है भाषन देने से कुछ नहीं होगा जमिनी इस कारवा को बहुत आगे लेके जाए जैवीम इसको इतना शेयर कर दीजे कि ये वाटसप की गुरूप में ट्विटर से फेस्बुक से और जो और जो सोशल नेटवर्क हैं इंस्टाग्राम से सब जगा से जैवीम याद रहे घर पर रहके मनानी भक्तों कि तरे भाद नहीं जाना है बाबसाब ग्यान के सूरियत है तो ग्यान ही लोग कभी अग्यानता काम नहीं करते हैं